Welcome to online study classes. इस LECTURE में हम आपके साथ SSC MTS के एग्जामिनेशन में जो 30 अप्रैल 2017 को जो क्वेश्चन पेपर आया हुआ था, उसी क्वेश्चन पेपर को हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। ये जो है मैथ्स का क्वेश्चन पेपर है, मैथ्स क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का है, PART-2 डिस्कस करने जा रहे हैं। PART-1 जो है हम ऑलरेडी डिस्कस किए हुए हैं। रीजनिंग का भी क्वेश्चन पेपर 30 अप्रैल 2017 का डिस्कस किए हुए हैं, चैनल्स पर अवेलेबल है वो वीडियो, आप उन सारे वीडियोज़ को देखकर फ़ायदा उठा सकते हैं। अगर आपको अच्छा लगता है वीडियोज़ तो आप लोग शेयर जरूर कीजिएगा वीडियोज़ को। चलिए आज का LECTURE स्टार्ट करते हैं बिना किसी डिले करते हुए। चलिए एट्थ नंबर क्वेश्चन है, सेवन तक डिस्कस हो चुका है। एट्थ नंबर क्वेश्चन है कि ए किसी काम को 30 दिन में कर सकता है और बी उसी काम को 40 दिन में कर सकता है, तो ए और बी मिलकर उस काम को कितने दिन में कर सकते हैं। तो देखिए आप लोग इस तरह से डायग्राम बनाइएगा और यहाँ पर जो है ये एक एरो लिखिएगा, जैसे ए किसी काम को 30 दिन में कर सकता है तो यहाँ पर 30 लिखिएगा, दिन को यहाँ पर लिखिएगा। बी उस काम को किसी काम को 40 दिन में कर सकता है तो यहाँ पर 40 लिखिएगा। तो देखिए इन दोनों का आपको एलसीएम लेना है। एलसीएम अप्रोच से हम बना रहे हैं। किस अप्रोच से बना रहे हैं? एलसीएम अप्रोच, क्योंकि ये अप्रोच जो है सबसे आसान है। आप लोग जो है चैनल्स पर अवेलेबल है, इसका वीडियोज टाइम एंड वर्क का बहुत ही शानदार वीडियोज है। आप लोग जो है 3 या 4 LECTURE है, आप उन लेक्चर्स को अगर देख कर जाते हैं तो मैं गारंटी के साथ कहता हूं कि आपका कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा आपका एसएससी के एग्जामिनेशन में। आप उन लेक्चर्स को ज़रूर एक बार देख के जाइए, ठीक है। तो चलिए इसमें जो एलसीएम अप्रोच से कर रहे हैं तो 30 और 40 का एलसीएम लेंगे तो कितना आएगा मेरा 120 आएगा। तो हम लोग मान लेते हैं कि 120 यूनिट का काम है। ठीक है, चूंकि इस क्वेश्चन को अगर पढ़ें आप तो बोल रहा है कि किसी काम को, उन्होंने काम नहीं बताया है कि कौन सा काम है, कितने यूनिट का काम है, वो नहीं बताया है। तो हम लोग क्या करते हैं, इन दोनों का एलसीएम ले लेते हैं और उतना यूनिट का काम मान लेते हैं। तो 30 और 40 का एलसीएम कितना होगा, 120 होगा। तो हम लोग 120 यूनिट का काम मान लिए। देखिए कैसे लेते हैं एलसीएम, बहुत बच्चों को दिक्कत होता है। आप लोग 40 का टेबल पढ़ते जाइए और देखिए कि वो 30 से मतलब कंप्लीटली रूप से डिविजिबल है या नहीं। तो देखिए 40 का करें, 40 दूनी 80, 80 लगेगा 30 से नहीं लगेगा, 40 दिया 120, 120 में 30 से लगेगा, हाँ लगेगा। तो ये जो है मेरा आपका एलसीएम हो गया। देखिए अगर जहाँ किसी ने यहाँ पर 120 के जगह अगर 240 ले लिया रहता, 240 भी तो 30 से मल्टी मतलब कंप्लीटली डिविजिबल है, 40 से भी डिविजिबल है। अगर यहाँ पर 240 रहता तो, तो वो उस केसेस में भी आपका आंसर सही आता। आपको उसके लिए चिंता नहीं करना है कि मेरा आंसर नहीं आएगा। 120 लीजिए या 240 लीजिए, 360 लीजिए, 720 लीजिए, हर एक केसेस में आपका आंसर आएगा, लेकिन आपका कैलकुलेशन लेंदी हो जाएगा, ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। बाकी जो है आपका आंसर तो आएगा। देखिए इस केसेस में आप तो आसानी से देखिए 120 यूनिट का काम मान लिए, कैसे काम को निकाले, इसका एलसीएम ले लिए, दोनों दिन का जो डेज था, ए किसी काम को 30 दिन में कर रहा है, बी उसी काम को 40 दिन में कर रहा है, दोनों 30 और 40 का एलसीएम लिए तो 120 यूनिट आ गया। अब देखिए, अब देखिए एक ए जो है 30 दिन में, अब क्वेश्चन ये बन गया, ए जो है 30 दिन में 120 यूनिट का काम करता है, ए जो है 30 दिन में 120 यूनिट का काम करता है, तो एक दिन में कितना यूनिट का काम करेगा, एक दिन का हम लोग काम निकालते हैं, तो एक दिन में कितना करेगा, 30 दिन में 120 यूनिट का काम कर रहा है, तो एक दिन में 120 बाय तीस यानी कितना हो गया, 4 यूनिट का काम करेगा। हर एक दिन चार चार यूनिट का काम करके आएगा तो 30 दिन में 30 चौक 120 यूनिट का काम हो जाएगा। उसी तरह देखिए अब क्वेश्चन ये बन गया कि बी जो है 40 दिन में 120 यूनिट का काम करता है। क्या क्वेश्चन बना है कि बी जो है 40 दिन में 120 यूनिट का काम करता है, तो एक दिन में कितना यूनिट का काम करेगा, तो 120 बाय चालीस, तो ये कितना हो गया, 3 यूनिट का काम। आप ऐसे भी चेक कर सकते हैं, एक दिन में अगर कोई 3 यूनिट का काम करे तो 40 दिन में कितना 120 यूनिट नहीं हो जाएगा, रोज 3 यूनिट का कर रहा है, रोज कर रहा है, 40 दिन तक करेगा तो 40 से 120 यूनिट का काम हो जाएगा। अब देखिए मेरे पास ये निकल गया कि एक दिन में एक कितना यूनिट का काम करता है, बी जो है एक दिन में कितना यूनिट का काम करता है, एक दिन का काम मुझे निकल गया। अब कह रहा है कि ए और बी मिलाकर उस काम को कितने दिन में कर लेंगे। पहले हम ये निकालते हैं कि ए और बी मिलकर जो है एक दिन में, एक दिन में कितना यूनिट का काम कर लेगा। तो ए देखिए 4 यूनिट का काम करता है एक दिन में, बी कितना करता है, 3 यूनिट का काम करता है। तो ए और बी दोनों अगर मिल जाए तो मिल जाएगा तो 4 प्लस 3 यूनिट का काम कर लेगा एक दिन में, यानी कितना यूनिट का करेगा, 7 यूनिट का काम जो है ए और बी दोनों मिलकर कर लेगा। अब देखिए एक दिन का काम मुझे पता है कि 7 यूनिट ए और बी जो है एक दिन में 7 यूनिट का काम करता है, तो टोटल काम तो 120 यूनिट का माने हुए है, तो 120 यूनिट का काम करने में कितना समय लगेगा, तो 120 बाय सेवन। ये कैसे हुआ, देखिए इस तरह से आप लोग जो लोग नहीं समझ पा रहे हैं वो लोग ऐसे कीजिएगा कि 7 यूनिट का काम कितने दिन में करता है, एक दिन में करता है, इसीलिए एक यूनिट का काम कितने दिन में करेगा, तो एक बटे सात, और इसीलिए जो है कितना है 120 यूनिट का काम कितने दिन में करेगा, तो ये क्या हो जाएगा एक बटे सात गुना एक सौ बीस, तो यहाँ पर एक सौ बीस बटे सात आ गया ना, ये एक सौ बीस बटे सात डेज में जो है 120 यूनिट का काम कर लेगा। तो ये जो ए और बी मिलकर जो है कितने दिन में काम कर लेगा, तो एक सौ बीस बटे सात, इसको क्या लिखिएगा, सेवनटीन पूर्णांक वन बटे सेवन डेज।
तो ये देख लीजिए, ये बी ऑप्शन आपका सत्रह पूर्णांक एक बटे सात दिन है। तो बहुत ही आसान है, आप लोग इसको ऑरली भी कर सकते थे। देखिए तीस यूनिट है, चालीस यूनिट है, तो टोटल कितना यूनिट का काम होगा, तीस और चालीस का एलसीएम निकालेंगे, एक सौ बीस यूनिट का काम। तीस ये जो है तीस दिन में करता है, तो मतलब एक, एक दिन में कितना काम करेगा, तो चार यूनिट का करेगा, और ये सात, चार तीन सात, एक सौ बीस बटे सात करके ये जल्दी से सत्रह पूर्णांक एक बटे सात यूनिट, एक सत्रह पूर्णांक एक बटे सात दिन मार के आप आगे बढ़ सकते हैं। तो बहुत ही आसान है, दस सेकेंड में आप लोग इसको कर सकते हैं अगर जहाँ प्रैक्टिस में है तो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है ये भी टाइम एंड वर्क से है कि तीन पुरुष और पांच महिलाएं किसी काम को चौदह दिन में कर सकते हैं। तो देखिए तीन पुरुष है और थ्री मैन और पांच वुमेन जो है किसी काम को चौदह दिन में कर सकते हैं। उसी तरह देखिए जबकि पांच पुरुष चौ-, उसे चौदह दिन में कर सकते हैं। अगर पांच पुरुष की बात किया जाए, पांच मैन की बात किया जाए, तो वो जो है केवल काम करे तो चौदह दिन में वो भी कंप्लीट कर सकता है। अब देखिए यहाँ पर पूछा जा रहा है कि पांच पुरुष और पांच महिलाएं उस काम को कितने दिन में करेंगे, यानी पांच मैन और पांच वुमेन जो है उसी काम को कितने दिन में कर लेंगे, ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो देखिए इसमें जो है आपको क्या करना है, आप ऐसे कॉमन सेंस लगाइए, आप थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाइएगा। देखिए काफ़ी जो है डिजिट कॉमन आ रहा है तो उससे जो है कॉमन सेंस लग सकता है। यहाँ पर देखिए क्या कि देखिए पांच मैन जो है अगर काम पर लगा रहे तो उस काम को चौदह दिन में करता है। तीन मैन और पांच वुमेन भी अगर काम पे लगा रहे तो वो भी चौदह दिन में कर सकता है। इसका मतलब देखिए तीन मैन तो ये ठीक है, अगर ये पांच वुमेन इसका मतलब जो काम कर रही है ये दो मैन के बराबर काम कर रही है, पांच वुमेन जो है यहाँ दो मैन के बराबर काम कर रही है, तभी तो जाकर जो है चौदह दिन में काम कंप्लीट हो रहा है। दोनों तो देखो सेम ही टाइम ले रहा है, चौदह दिन का ले रहा है। ये पांच मैन है ना, पांच मैन चौदह दिन में कर रहा है। अब देखिए तीन मैन है और बाकी ये जो पांच वुमेन है इसका मतलब ये दो मैन के बराबर काम करे तब ना तीन दो पांच मैन हो गया, यहाँ भी पांच मैन चौदह दिन, यहाँ भी पांच मैन चौदह दिन हो जाता। तो इसका मतलब है कि पांच वुमेन जो है ये जो है दो मैन के बराबर काम करती है। ये चीज हम लोगों ने इससे रिलेशन से एस्टेब्लिश किया। कोई दिक्कत है? देखिए बहुत ही आसान बात बोले हैं कि पांच मैन जो है चौदह दिन में काम करता है, ये क्वेश्चन दिया हुआ है। तीन मैन और पांच वुमेन भी चौदह दिन में करता है, तो ये तीन मैन तो ठीक है, बाकी जो दो मैन और अगर आ जाता तो ये पांच मैन हो जाता। तो यहाँ पर देखिए दो मैन यहाँ पर लिख देते हैं तो ये जो है टोटल चौदह दिन में ही काम कंप्लीट हो रहा है दोनों, इसीलिए ऐसा कर रहे हैं। यहाँ पर देखिए दो मैन बराबर कितना हो जाएगा, तब फिर पांच वुमेन के बराबर हो जाएगा। तो यहाँ पर जो है अब पूछा जा रहा है पांच मैन और पांच वुमेन, तो पांच मैन रहने दीजिए, पांच वुमेन के बराबर कितना मैन है, ये देखिए मैन को या तो मैन को वुमेन में कर दीजिए या वुमेन को मैन में कर दीजिए कन्वर्ट, तब आसानी से बन जाता है। तो देखिए पांच वुमेन अब कितने दिन में करेगा, तो पांच वुमेन बराबर कितना मैन है, दो मैन है, तो यहाँ पर दो लिख दीजिए। तो टोटल सात मैन। अब क्वेश्चन ये बन गया अब कन्वर्ट ये हो गया कि अगर पाँच मैन, पाँच आदमी किसी काम को चौदह दिन में करता है तो सात आदमी कितने दिन में करेगा? आराम से बनेगा कि नहीं? देखिए पाँच आदमी किसी काम को, अगर ये क्वेश्चन देखिए तो ये बन गया कि पाँच आदमी किसी काम को चौदह दिन में करता है तो सात आदमी कितने दिन में करेगा? तो एक आदमी कितने दिन में करेगा? एक आदमी तो ज़्यादा समय ले लेगा ना, चौदह गुना सात ले लेगा समय। इसलिए जो है सात आदमी कितने दिन में करेगा? सात आदमी करेगा चौदह गुना सात डिवाइडेड बाय सात। इसमें देखिए पाँच मैन है, दो वुमेन है। आ, ये पाँच वुमेन जो है ये दो मैन के बराबर है, यहाँ पर हमने ये चीज़ निकाला है। तो सात मैन कितने, पाँच मैन जो है उस काम को चौदह दिन में करता है, तो एक आदमी कितना दिन में करेगा? तो चौदह गुना चौदह गुना पाँच हो जाएगा ना, क्योंकि यहाँ पर पाँच मैन है ना, तो चौदह गुना पाँच हो जाएगा। चौदह गुना पाँच डिवाइडेड बाय सेवन, तो यहाँ देखिए सात से इसको कैंसिल कीजिए, सात दूनी चौदह, तो टोटल कितना आ गया? दस दिन का काम आया, टेन डेज का काम आया। टोटल कितना आया? दस दिन का काम आया। तो आराम से आप लोग इसको टेन डेज को यहाँ पर क्लिक कीजिए, टिक कीजिए और आगे बढ़िए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि क्रमशः तीन सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर और पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या के शीशे की तीन छोटी गोलियाँ एक एकल गोला बनाने के लिए गलाई जाती है। देखिए गलाने का जब भी बात करें या तो कास्ट किया जाता है, गलाया जाता है, इस तरह की बातें हो रही है, तो आपको वॉल्यूम पर फोकस करना है। किस पे करना है? आयतन पर, वॉल्यूम पर। गोला किसको कहते हैं? गोला मतलब स्पेयर, इंग्लिश में इसको बोलते हैं स्पेयर, ठीक है। तो एक स्पेयर है, देखिए छोटा छोटा ये स्पेयर है तीन सेंटीमीटर का रेडियस का और चार सेंटीमीटर रेडियस का, पाँच सेंटीमीटर के रेडियस का जो है आपको स्पेयर है, गोला है। उसको क्या करना है? आपको गला देना है, मतलब सारे का, इस सारे को गला के एक बड़ा सा गोला बनाना है। तो पूछ रहा है जो नया गोला बनेगा उसका व्यास क्या होगा। ठीक है, रेडियस नहीं निकालना है, यहाँ पर क्या निकालना है? डायमीटर निकालना है, व्यास निकालना है। इस बात पर, इस बात पर ध्यान रखिएगा, क्योंकि बच्चे जो है जल्दी जल्दी में रेडियस को टिक करके आगे बढ़ जाते हैं, जबकि यहाँ पर डायमीटर मांग रहा होता है। तो आपको क्या करना है, डायमीटर में क्या होता है, टू इंटू रेडियस करना है, यानी जो रेडियस निकल के आएगा उसमें दो से आपको मल्टीप्लाई करना है, तभी जाकर वो व्यास बनेगा। तो देखिए अब देखिए यहाँ पर तीन सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर का है। आपको पता है वॉल्यूम ऑफ स्फीयर क्या होता है। वॉल्यूम ऑफ स्फीयर होता है four by three pi r cube, ये होता है वॉल्यूम ऑफ स्फीयर। तो देखिए ये छोटा वाला स्फीयर के लिए लिखते जाते हैं four by three pi r के जगह लिख लेते हैं इन तीन सेंटीमीटर को, तो तीन सेंटीमीटर का cube plus four by three pi r cube, four by three pi R cube. तो इन सबको देखिए गला के जो है, इन सबको गला दिए, गलाने के सबका वॉल्यूम को जोड़ दिए। अब जो है एक नया जो है हम लोग गोला बनाएंगे, नया स्पेयर बनाएंगे। हम लोग मान लेते हैं उसका जो रेडियस होगा वो आर होगा। तो ये क्या हो गया, four by three pi R cube. अब देखिए ये जो नया जो स्पेयर का रेडियस है इसका हमको डायमीटर निकालना है। इसका डायमीटर कैसे निकालेंगे, टू इंटू are करके। तो पहले आर निकाल लेते हैं। देखिए four by three pi, four by three pi, four by three pi, four by three pi, ये सब में कॉमन आ रहा है, तो इसको जो हम लोग हटा देंगे, ठीक है, इसको हटा सकते हैं फोर बाय थ्री पाई को। ये जब हटा दिए आप, इससे कॉमन लेके आप हटा सकते हैं आराम से। तो तीन तिया नौ तिया सत्ताईस, यहाँ सत्ताईस हो गया, चार चौके सोलह चौके चौंसठ, ये चौंसठ हो गया, और ये एक सौ पच्चीस हो गया, बराबर आर क्यू हो गया। आप इसको कीजिए तो एक सौ पच्चीस और चौंसठ और सत्ताईस, इन सबको जोड़िए तो देखिए कितना होगा, पाँच चार नौ सात सोलह, सोलह के छः, हाँ सी कितना बचेगा एक, दो एक तीन और छः तीन नौ दो ग्यारह करी एक और एक एक दो, दो सौ सोलह, दो सौ सोलह बराबर। देखिए आपको बताए हुए हैं कि सिक्स का क्यूब कितना होता है दो सौ सोलह, सेवन का क्यूब कितना होता है तीन सौ तैंतालीस, आठ एट का क्यूब कितना होता है पाँच सौ बारह, नौ का क्यूब कितना होता है सात सौ उनतीस, पाँच का क्यूब कितना होता है एक सौ पच्चीस। तो देखिए यहाँ पर ये जो है दो सौ सोलह यहाँ पर आया हुआ है, यहाँ पर देखिए दो सौ सोलह आया है, तो किसका क्यूब है, तो दो सौ सोलह को लिख सकते हैं ना सिक्स, सिक्स का क्यूब बराबर आर क्यूब, इसलिए आर बराबर कितना हो गया, आर बराबर सिक्स सेंटीमीटर। बस आपको सिक्स सेंटीमीटर टिक कर देना है, बस आपको जो है निगेटिव हो जाएगा यहाँ पर। तो आपको जो इस तरह से टिक नहीं करना है जल्दी से, ये आर नहीं मांग रहा है आपसे, नए गोले का व्यास मांग रहा है, डायमीटर मांग रहा है, तो इसको टू इंटू are करना है। तो जो है डायमीटर क्या होगा, डायमीटर बराबर क्या होगा, टू इंटू सिक्स बराबर बारह सेंटीमीटर। तो ये आपको बारह सेंटीमीटर टिक करना है, गलती से भी ये सिक्स सेंटीमीटर नहीं कीजिएगा, ये निगेटिव मार्किंग कराने के लिए आपको दिया गया है। चलिए next question eleventh number discuss करते हैं आपसे। एक लंबवृत्तीय बेलन की ऊंचाई आधार की त्रिज्या से तीन गुनी है। ठीक है, लंबवृत्तीय जो बेलन है, बेलन किसको कहते हैं, सिलेंडर को। ये क्या है, ये आपका सिलेंडर है। जो इंग्लिश मीडियम के बच्चे हैं उसके लिए थोड़ा थोड़ा हिंट कर देते हैं, सिलेंडर, सिलेंडर को बोला जाता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जो है हम लोग एक सिलेंडर बनाते हैं, ये सिलेंडर है मेरा, ये बेलन है जिसको बोलते हैं हिंदी में, ये सिलेंडर है मेरा, ठीक है। और ये आपका क्या है, परपेंडिकुलर है, यहाँ पर ड्रॉ किए हुए हैं। तो ये जो है आपका हाइट है और ये आपका रेडियस है, ठीक है। अब जो जो कह रहा है बस वही करना है आपको, ठीक है। जिस तरह से कह रहा है उस तरह से आप लोग करते जाइए, आपका आंसर आ जाएगा। तो कहता है एक लंबवृत्तीय बेलन की ऊंचाई आधार की त्रिज्या से तीन गुनी है, यानी आधार का जो त्रिज्या मान लेते हैं अगर आर है, आधार के त्रिज्या जो ये अगर आर है, तो आधार के त्रिज्या अगर आर है तो हाइट कितना है, हाइट जो है क्या है, ऊंचाई जो आधार की त्रिज्या से तीन गुना है, यानी तीन गुना हाइट है। तो पहले केस में हम लोग क्या माने, एच वन बराबर हो गया थ्री are, अगर एच वन बराबर थ्री आर हो गया तो इसका जो है आयतन, देखिए फिर दूसरा कह रहा है यदि ऊंचाई त्रिज्या से चौगुनी होती तो उसका आयतन पहले से एक हज़ार अठहत्तर सेंटीमीटर क्यूब अधिक होता। तो आयतन की बात कर रहा है तो हम लोग we one निकालते हैं। We one क्या होगा, इसका आयतन कितना होगा, पाई पाई आर स्क्वायर एच होता है। तो यहाँ पर पाई हो गया, आर स्क्वायर हो गया, एच के जगह क्या है थ्री आर. ऐसा क्वेश्चन में दिया गया है कि एच बराबर थ्री आर, तो यहाँ क्या हो गया, यहाँ पर हो गया थ्री पाई आर क्यूब, ये हो गया मेरा पहला। अब दूसरा देखिए क्या है कि एच टू के लिए क्या बता रहा है कि यदि त्रिज्या ऊंचाई से चौगुनी होती, अगर जहाँ त्रिज्या, अगर यदि ऊंचाई जो है कि त्रिज्या से चार गुना होता है, यानी कि कहने का मतलब क्या हो गया, फोर आर होना चाहिए। अगर त्रिज्या आर है तो ऊंचाई चार आर होना चाहिए, तो ये we to हो जाता तो पाई आर स्क्वायर एच, तो यहाँ पर क्या हो जाता पाई आर स्क्वायर एच की जगह होता फोर आर, तो यहाँ पर हो जाता four pi, four pi R cube. अब कह रहा है इन दोनों के बीच का जो डिफरेंसेस है वो जो है एक हज़ार अठहत्तर सेंटीमीटर क्यूब है, तो इन दोनों का डिफरेंस निकालिए तो क्या होगा, फोर पाई आर क्यू और थ्री पाई आर क्यू दोनों को घटाइए तो टू माइनस फर्स्ट कीजिए तो आपको क्या आएगा, आपको मिलेगा फर्स्ट सेकेंड इक्वेशन में से फर्स्ट इक्वेशन को घटाइएगा तो आपको मिलेगा pi R cube, pi R cube बराबर एक हज़ार अठहत्तर, ये निकला मेरा, ठीक है। पाई आर क्यू बराबर क्या निकला, एक हज़ार अठहत्तर। अब पाई का मान जानते हैं आप लोग बाईस बटे सात होता है, तो आर क्यू बराबर क्या हो जाएगा, एक हज़ार अठहत्तर गुना सात बटे बाईस हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर बाईस बटे सात है, इधर जाएगा तो क्या होगा, सात बटे बाईस हो जाएगा। अब इसको जो है ग्यारह से कटाते हैं, ग्यारह दूनी बाईस, और यहाँ पर क्या हो जाएगा ग्यारह नमा, ग्यारह नमा निन्यानवे, यहाँ आठ हो जाएगा, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, और दो से कटाइएगा तो उनचास बार में कट जाएगा। तो देखिए क्या आया, उनचास गुना सात। अभी तुरंत अभी आपको हम बताएं, ये उनचास को सात स्क्वायर लिख सकते हैं, तो ये सेवन क्यूब है, सेवन क्यूब बराबर कितना बताएं, तीन सौ तैंतालीस होता है, तो ये आपका तीन सौ तैंतालीस, तीन सौ तैंतालीस सेंटीमीटर क्यूब आया। तो ये आर क्यू आया। आपसे क्या पूछा जा रहा है, आधार का त्रिज्या ज्ञात कीजिए, आपको रेडियस मांग रहा है, तो रेडियस मांग रहा है तो आर बराबर क्या हो जाएगा, आर बराबर हो जाएगा सेवन सेंटीमीटर। क्या हो जाएगा, सेवन सेंटीमीटर, क्योंकि यहाँ आर क्यू बराबर तीन सौ तैंतालीस है तो आर बराबर क्या हो गया, सेवन सेंटीमीटर। तो यहाँ पर आपका जो है सी ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, चलते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेल्थ नंबर, एक दुकानदार ने अपना एक तिहाई सामान पंद्रह परसेंट की हानि पर बेच दिया, शेष सामान उसने कित, उसे कितने लाभ पर बेचना चाहिए वह पूरे सौदे पर दस परसेंट का लाभ प्राप्त कर सके। कहता है एक दुकानदार है, उसने अपना एक तिहाई सामान जो है पंद्रह परसेंट हानि पर बेच दिया है, कहता है अब जो सामान बचा उसके पास, रिमेनिंग जो सामान बचा उसको कितने परसेंट लाभ पर बेच, कितना पे बेचना चाहिए ताकि उसे जो है दस परसेंट का ओवरऑल लाभ प्राप्त हो सके, पूरे सौदे पर उसको दस परसेंट का लाभ हो सके। तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है। हम लोग क्या करते हैं, एक तिहाई लिखा हुआ है इसलिए हम लोग जो है मानेंगे कि दुकानदार के पास तीन सौ एक्स का सामान है, ठीक है। हम लोग क्या माने, दुकानदार के पास जो है जो सामान है टोटल वर्थ का कितना है, कितना उसका प्राइस है, दुकानदार के पास जो सामान है वो तीन सौ एक्स का है। अब इसका एक बटे तीन भाग सामान का है, यानी तीन सौ एक्स का एक बटे तीन कर लीजिए तो कितना हो गया, एक सौ एक्स हुआ। अब ये एक सौ एक्स जो है पंद्रह परसेंट हानि पर बेच दिया, यानी एक सौ एक्स को अगर पंद्रह परसेंट हानि पर बेच दिया जाए तो क्या हो जाएगा, ये एट्टी फाइव एक्स हो जाएगा ना। पंद्रह परसेंट हानि पर बेच दिया तो कहने का मतलब क्या हो गया, एट्टी फाइव बाई हंड्रेड, यानी टोटल कितने में बेचा, एट्टी फाइव एक्स में। यानी एक सौ एक्स वाला सामान को पंद्रह परसेंट यानी एक तिहाई सामान को तीन सौ एक्स का टोटल सामान था, टोटल जो टोटल जो प्राइस था, टोटल जो सामान था वो था कितना, तीन सौ एक्स का, उसका एक बटे तीन जो है कितना हुआ, एक सौ एक्स हुआ। इसको जो है पंद्रह परसेंट हानि पर बेच दिया तो पंद्रह परसेंट हानि में बेचा तो टोटल कितने रुपए में बेचा है, पचासी एक्स में बेच दिया। लेकिन चूंकि देखिए वो कह रहा है कि मुझे जो है जो रिमेनिंग सामान है एक सौ एक्स तो खत्म हो गया, अब रिमेनिंग सामान कितना बचा है, रिमेनिंग पहले निकाल लेते हैं। रिमेनिंग कितना बचा तो तीन सौ एक्स माइनस एक सौ एक्स बराबर, अब उसके पास जो है दो सौ एक्स बचा हुआ है। अब इसके पास दो सौ एक्स जब बचा हुआ है, देखिए उसमें से अब जो है इस दो सौ एक्स को मतलब किस तरह से बेचें कि इस पे जो है दस परसेंट का हमें मतलब ओवरऑल में यानी तीन सौ एक्स में मुझे जितना दस परसेंट का लाभ होता, ओवरऑल में मुझे दस परसेंट का लाभ हो जाए। यानी दो सौ एक्स को इस ढंग से आपको बेचना है कि आपको जो है ओवरऑल जो है दस परसेंट का दुकानदार को लाभ हो जाए। तो पहले ये निकालते हैं कि अगर तीन सौ एक्स अगर समान रहता, अगर इसको दस परसेंट का लाभ पर बेचा जाता तो कितना में बेचा जाता, तो एक सौ दस बटे एक सौ कर देते हैं। तो अगर इसको तीन सौ तीस एक्स हुआ, अगर तीन सौ तीस एक्स में बेचा जाता, तीन सौ एक्स सामान को अगर तीन सौ तीस एक्स में बेचा जाता तो टोटल जो है उसे कितना परसेंट का लाभ होता, उसे टोटल जो है दस परसेंट का लाभ होता। लेकिन इन्होंने ऐसा नहीं किया, इन्होंने डायरेक्टली इस तरह से इस तरह से दस परसेंट लाभ नहीं कमाया। उन्होंने क्या किया, एक बटे तिहाई जो है हिस्सा को उन्होंने पंद्रह परसेंट हानि पर बेच दिया, यानी पचासी एक्स में बेच दिया। अब जो दो सौ एक्स है, अब कह रहा है इसको इस तरह से बेचिए कि ओवरऑल में मुझे दस परसेंट का लाभ हो जाए। तो यानी कहने का मतलब है कि अब देखिए तीन सौ तीस एक्स है, ठीक है, उसमें से पचासी एक्स तो मुझे मतलब यहाँ पर आ चुका है, ये पचासी एक्स आ चुका है। टोटल मेरे पास कितना है, दो सौ एक्स है, इसमें दो सौ प्लस पचासी कीजिए, दो सौ पचासी हो गया, दो सौ पचासी एक्स, तो यहाँ पर कितना हो गया पाँच, और ये आठ चार, आठ चार बारह, और ये हो गया आपका यानी कि फोर्टी फाइव एक्स। यानी कि कहने का मतलब है कि फोर्टी फाइव एक्स के लगभग जो है इसको मतलब कह सकते हैं कि इसको प्रॉफिट होना चाहिए। मतलब सामान को जो है उसे दो सौ पैंतालीस एक्स में अगर ये बेच देता है, अगर ये दो सौ पैंतालीस एक्स में बेचता है इस सामान को, तो इसको जो है कितना हो जाएगा, इसको मतलब ओवरऑल में दस परसेंट का प्रॉफिट हो जाएगा। देखिए कैसे निकाले, यहाँ तक तो आपको कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए यहाँ मेरे पास पचासी एक्स है, ठीक है, पचासी एक्स में बेच चुके हैं। अब देखिए तीन सौ तीस एक्स है मेरे पास, अगर तीन सौ तीस एक्स मुझे अगर मिल जाता तो ओवरऑल दस परसेंट हो जाता, लेकिन मुझे अभी तक मिला कितना है, मुझे मिला है अभी तक मात्र पचासी परसेंट अभी तक हम लोगों को मिला है, पचासी एक्स मिला है। मतलब टोटल अगर तीन सौ तीस एक्स मिलता तो दस परसेंट का लाभ होता, लेकिन अभी तक हमको पचासी एक्स केवल मिला है, तो इसमें पचासी एक्स घटा देते हैं। दो सौ पैंतालीस एक्स अगर और मिल जाए तो मुझे जो है ओवरऑल में दस परसेंट का लाभ हो जाएगा। अब देखिए दो सौ पैंतालीस एक्स मुझे मिलने के लिए कितना में मुझे दो सौ पैंतालीस एक्स मिलेगा, तो ये दो सौ, दो सौ एक्स जो सामान बचा हुआ रिमेनिंग, इसी को इस तरह से बेचेंगे कि हम लोगों को दो सौ पैंतालीस एक्स में इसको बेच देंगे तो मुझे ओवरऑल दस परसेंट का लाभ हो जाएगा। तो देखिए दो सौ एक्स में दो सौ पैंतालीस एक्स मतलब एक सौ में कितना होगा, एक सौ एक्स में हो जाता कितना, एक सौ बाईस दशमलव फाइव एक्स, ये हो जाता ना इसका आधा, इसका दोनों को दो से दो से डिवाइड किए तो टोटल कितना हो गया, साढ़े बाईस परसेंट नहीं हो गया, ये साढ़े बाईस परसेंट हो गया। तो ये आपका आंसर हो जाए साढ़े बाईस परसेंट के लाभ पर अगर बेचें तो ओवरऑल जो है उस सामान पर जो है ओवरऑल दस परसेंट का लाभ हो जाएगा। तो बहुत ही आसान है, कॉमन सेंस का प्रॉब्लम है, आप कॉमन सेंस यूज करेंगे आपसे ये क्वेश्चन हो जाएगा आराम से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। किसी परीक्षार्थी को परीक्षा उत्तीर्ण के लिए 40 परसेंट अंक प्राप्त करने हैं। 40 परसेंट अगर अंक लाता है तो वो उत्तीर्ण हो जाता है, वो 180 अंक प्राप्त करता है। टोटल कितना अंक प्राप्त कर रहा है, 180 अंक प्राप्त कर रहा है, और बराबर अंकों से अनुत्तीर्ण हो जाता है। मतलब 180 अंकों से ही वो अनुत्तीर्ण हो गया, मतलब वो जो है उत्तीर्ण नहीं हो पाया। अगर इसे 180 अंक और मिल जाता तो वो जो है उत्तीर्ण हो जाता। मतलब अभी 180 अंक मिला, अगर 180 अंक और मिल जाता, इन्होंने कहा है ना बराबर अंकों से वो अनुत्तीर्ण हो गया, मतलब 180 और नंबर आ जाता तो वो मतलब उत्तीर्ण हो जाता, मतलब 40 परसेंट अंक उसको मिल जाता। तो यानी 360 नंबर उसको लाना जरूरी है अगर वो उत्तीर्ण होना चाहता है तो। परीक्षा का पूर्णांक कितना है, तो देखिए 360 नंबर जो है ये 40 परसेंट के बराबर है। यही कह रहा है ना, उत्तीर्ण होने के लिए 40 परसेंट अंक चाहिए और टोटल मार्क्स कितना चाहिए, 180 अंक प्राप्त करता है और बराबर अंकों से अनुत्तीर्ण हो जाता है, मतलब 180 अंक से ही अनुत्तीर्ण हो गया और तो टोटल 360 नंबर बराबर हो गया 40 परसेंट के। अब देखिए पूछा जा रहा है कि 100 परसेंट कितना होगा, तो ये एक्स मान लेते हैं, इसको बाय क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कीजिए, 360 गुना 100 बराबर फोर्टी एक्स हो गया, इसलिए एक्स बराबर कितना हो गया 360 गुना 100 डिवाइडेड बाय फोर्टी। तो यहाँ से कीजिएगा तो चार नौ छत्तीस, यानी कि 900 अंक का जो है परीक्षा था, ठीक है, तो ये आपका 900 हो जाएगा। टोटल जो उत्तीर्ण होने के लिए अंक था वो 900 अंक था। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमारे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो आप लोग जो है वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा, ताकि जो लोग कोचिंग एफर्ट नहीं कर सकते हैं वो लोग भी इसका फ़ायदा उठा सके। शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, और जो लोग अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर किए हैं चैनल्स को वो लोग सब्सक्राइब भी कर सकते हैं Online Study चैनल्स को, ठीक है। Thank you so much friend for watching this video. Thank you, thank you so much.